नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपनी चैनल stocks education में। आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं evexia lifecare लिमिटेड। क्या इस कंपनी को बाई करना चाहिए? क्योंकि लास्ट ट्रेडिंग सेशन में काफ़ी बड़ी ग्रोथ आपको देखने को मिला है। कंपनी का बैकग्राउंड कैसा है, क्या कंपनी का फंडामेंटल स्ट्रांग है, कंपनी का टेक्निकल व्यू कैसा बनता है, क्या कंपनी का टेक्निकल व्यू स्ट्रांग है, सब कुछ बात करेंगे डिटेल में इस वीडियो के अंदर। वीडियो में लास्ट तक बने रहें, कोई भी पार्ट मिस न करें। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। दोस्तों, एक टाइम था जब यह कंपनी मल्टी बैगर हुआ करता था, यानी कि कंपनी में अच्छी खासी ग्रोथ आपको देखने को मिला करता था। लेकिन उसके बाद दो यानी कि 2021 के स्टार्टिंग से लेकर अभी तक यह कंपनी का काफ़ी बुरा टाइम रहा है। तो ऐसे में क्या इस कंपनी को बाई करना चाहिए, उसकी बात करेंगे हम चार्ट वाले सेक्शन में। सबसे पहले इस कंपनी का फंडामेंटल देख लेते हैं। आप देखेंगे इस कंपनी का मार्केट कैप है 331 करोड़ का। अगर बात करें इस कंपनी के ऊपर डेप्ट की तो आप देखेंगे 8.47 करोड़ का डिटेल आपको देखने को मिल जाएगा। बात करते हैं अगर इस कंपनी के 52 वीक लो और 52 वीक हाई की तो चौंतीस रुपये का इस कंपनी ने अपना हाई बनाया था और वहां से यह कंपनी गिरते हुए नौ रुपये बीस पैसे पे सपोर्ट लिया। अभी यह कंपनी चल रहा है दस रुपये ग्यारह रुपये के बीच में। तो देखते हैं इस कंपनी का और डिटेल क्या बनता है। दोस्तों, अगर प्रमोटर्स होल्डिंग की बात करें तो 43% का डिटेल आपको देखने को मिल जाएगा। अगर बात करते हैं इस कंपनी के लॉन्ग टर्म के चार्ट की तो आप देखेंगे 2012 से यह कंपनी लगातार ऊपर की तरफ ही निकलता चला जा रहा था, लेकिन 2021 के स्टार्टिंग से यह कंपनी लगातार गिरता चला जा रहा है। यानी कि ये साल इस कंपनी के लिए काफ़ी बुरा साल रहा है। लेकिन ऐसा नहीं है कि हर साल इस कंपनी के लिए बुरा ही रहे। हो सकता है कि यह कंपनी 2022 में फिर से कंटिन्यू करे ऊपर जाने की, तो बिल्कुल हो सकता है, ऐसा आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। देखते हैं इस कंपनी का टेक्निकल व्यू कैसा बनता है। दोस्तों, अगर इस कंपनी के डेली चार्ट पे हम डिटेल देखें तो आप देखेंगे इससे पहले भी इस कंपनी में तेजी देखने को मिला था, लेकिन यह कंपनी कुछ खास बाउंस बैक नहीं कर पाया। लेकिन लास्ट ट्रेडिंग सेशन में जो तेजी आपको देखने को मिला है उसके पीछे वॉल्यूम भी काफ़ी बड़ा आपको देखने को मिलेगा। इसका मतलब है कहीं ना कहीं इस शेयर में कोई बड़ा इन्वेस्टर इंटर किया है। इसका मतलब ये है कि इस कंपनी में आपको फिर से तेजी देखने को मिल सकता है। लेकिन यह कंपनी लगातार ऊपर जाए ऐसा नहीं हो सकता है, क्योंकि जो लोग भी इस कंपनी में फंसे पड़े हैं वो टाइम टू टाइम अपना माल काट के निकलने की कोशिश करेंगे, तो इस शेयर में बीच-बीच में आपको गिरावट भी देखने को मिल सकता है।
जो लोग फ्रेश एंट्री करने की सोच रहे हैं, अगर यह कंपनी बारह रुपये पचास पैसे का लेवल ब्रेक करके उसके ऊपर निकल जाता है तो फिर आप चाहें तो इस कंपनी में फ्रेश एंट्री करने की सोच सकते हैं। अदरवाइज जो लोग बने हैं वो बने रहे हैं और जो लोग इस कंपनी में शॉर्ट टर्म के लिए इंटर हुए हैं वो चाहे तो आठ रुपये के पास अपना स्टॉप लॉस लगाकर इस कंपनी को आगे के लिए कंटिन्यू कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.